आज हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान में मध्य प्रदेश में पर्यटन के बारे में। मध्य प्रदेश के पर्यटन स्थल का वर्गीकरण इस प्रकार किया जाता है। प्राचीन गुफाएं, ऐतिहासिक दुर्ग, समाधि मकबरे, राष्ट्रीय उद्यान, प्रमुख तीर्थ स्थल और प्रमुख राजसी महल, ये इनका वर्गीकरण है मध्य प्रदेश के तीर्थ स्थल का। पहला, उदयगिरी की गुफाएं मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में स्थित हैं। यहाँ 25 गुफाएं हैं। बाघ की गुफाएं विंध्याचल की पहाड़ियों में स्थित है। इन गुफाओं की कलाकृतियां अजंता एलोरा के समान हैं। भर्तृहरि गुफाएं उज्जैन में स्थित हैं। इनकी संख्या 9 थी, जिनमें से अब केवल 5 ही शेष हैं। इन गुफाओं का निर्माण परमार वंश के राजाओं ने 11वीं शताब्दी में करवाया था। ग्वालियर का किला राजा सूरज सेन ने बनवाया था। ग्वालियर के किले को किलों का रत्न कहा जाता है। ग्वालियर के किले में स्थित गुजरी महल और मान मंदिर का निर्माण राजा मानसिंह तोमर ने करवाया था। ग्वालियर के किले में 5 दरवाजे हैं, जिन्हें आलमगीर दरवाज़ा, हिंडोला दरवाज़ा, गुजरी महल दरवाज़ा, चतुर्भुज मंदिर दरवाज़ा और हाथी पौंड दरवाज़ा आदि। तानसेन की समाधि ग्वालियर में स्थित है। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश की प्रमुख गुफाएं बताई गई हैं। इसमें गुफा और स्थान कहाँ पर है। हांडी खोए गुफा, हांडी खोए गुफा पचमढ़ी में स्थित है। पांडव गुफाएं पचमढ़ी में है। उदयगिरी की गुफाएं विदिशा में हैं। भर्तृहरि गुफाएं उज्जैन में हैं। बाघ गुफाएं धार में हैं और भीमबेटका रायसेन में है। अजयगढ़ का किला अजयगढ़ में स्थित है। नरवर का किला शिवपुरी जिले में स्थित है। गिन्नौर का किला भोपाल से 60 किलोमीटर दूर गिन्नौरगढ़ के निकट स्थित है। चंदेरी दुर्ग बेतवा नदी के किनारे पर स्थित है। खजुराहो छतरपुर जिले में स्थित है, जहां खजुराहो महोत्सव मनाया जाता है। बौद्ध धर्म के प्रचार का प्रमुख गण विदिशा था। रानी रूपमती का महल एवं बाज बहादुर का महल मांडवगढ़ में स्थित है। मंदसौर का किला सिवना नदी के किनारे बसा है। प्राचीन काल का दसपुर आज मंदसौर के नाम से विख्यात है। असीरगढ़ का किला बुरहानपुर रेलवे स्टेशन से 20 किलोमीटर दूर स्थित है। चंद्रशेखर आज़ाद की जन्मस्थली झाबुआ जिले की भावरा तहसील है, जहां महान क्रांतिकारी चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म हुआ था। नेक्स्ट है खजुराहो के मंदिर चंदेलों ने बनवाए थे। ग्वालियर का जयविलास महल पाश्चात्य शैली का पर आधारित है। मोहम्मद गौर का मकबरा ग्वालियर में स्थित है।
मोती महल का निर्माण गोंड राजा हृदय साय ने करवाया था। वह महल मंडला से 16 किलोमीटर दूर स्थित है। गुजरी महल का निर्माण राजा मानसिंह ने अपनी प्रिय पत्नी रानी मृगनयनी, जो गुजर जाति की थी, उसकी याद में करवाया था। रानी दुर्गावती की समाधि जबलपुर से 17 किलोमीटर दूर बरेला गांव में स्थित है। रानी लक्ष्मीबाई की समाधि ग्वालियर में स्थित है। परमार वंश का सबसे प्रतापी राजा राजा भोज थे। मोहम्मद महमूद गजनवी ने ग्वालियर पर 1019 में आक्रमण किया था। तात्या टोपे को फांसी शिवपुरी में दी गई थी। रानी दुर्गावती का प्रसिद्ध किला मंडला में है। ओमकारेश्वर खंडवा से 78 किलोमीटर दूर है। यह नर्मदा के किनारे बसा है। यह देश के बारह ज्योतिर्लिंग में से एक है। उज्जैन क्षिप्रा नदी के किनारे बसा है, जहाँ महाकालेश्वर जी का प्रसिद्ध मंदिर है, जो बारह ज्योतिर्लिंग में से एक है। उज्जैन में प्रति बारह वर्ष पश्चात सिंहस्थ मेले का आयोजन होता है। उज्जैनी का सबसे प्रताप राजा विक्रमादित्य हुआ था। उज्जैन में स्थित जंतर मंतर का निर्माण जयपुर के राजा जयसिंह ने सन 1733 में करवाया था। उज्जैन में स्थित काल भैरव की मूर्ति मद्यपान के लिए प्रसिद्ध है। राजा भोज ने भोपाल नगर बसाया। राजा भोज की राजधानी धार थी। पंद्रहवीं शताब्दी में तोमर वंश ने ग्वालियर पर राज्य किया था। प्रसिद्ध जैन तीर्थ बावन गजा बड़वानी जिले में स्थित है। खजुराहो के मंदिरों का निर्माण चंदेल राजाओं ने करवाया था। चित्रकूट में भगवान ब्रह्मा, विष्णु, महेश ने बाल अवतार लिया था, जिसकी मान्यता है। चित्रकूट उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की सीमा पर स्थित है। सांची बौद्ध तीर्थ के लिए प्रसिद्ध है। सांची के स्तूप का निर्माण सम्राट अशोक ने करवाया था। विदिशा का नाम, प्राचीन नाम विद्यावती था। ये थे मध्य प्रदेश के प्रमुख तीर्थकर।